इस्लामी कैलेंडर के अनुसार रमजान के बाद दूसरा सबसे पवित्र महीना मुहर्रम का माना जाता है। इस महीने में 10वें दिन आशूरा की तारीख होती है, जिसका इस्लाम धर्म में विशेष महत्व है। मुहर्रम का महीना 31 जुलाई से शुरू हुआ था, इसलिए आज आशूरा की तारीख है। इसे यौम ए आशूरा भी कहा जाता है। इस्लाम में ये दिन मातम का दिन होता है। आज से करीब 1400 साल पहले इराक के करबला शहर में पैगंबर मोहम्मद के नवासे हज़रत इमाम हुसैन और यजीद के सेना के बीच जंग छिड़ गई थी। हज़रत इमाम हुसैन इस्लाम की रक्षा के लिए लड़ रहे थे। इस जंग में हज़रत इमाम हुसैन ने परिवार और बहत्तर साथियों के साथ शहादत दी थी। हज़रत इमाम हुसैन की शहादत का दिन मुहर्रम की दसवीं तारीख यानी आशूरा थी। इसलिए उनकी याद में मुस्लिम समुदाय के लोग आशूरा को मातम मनाते हैं। आशूरा को मुस्लिम समुदाय की ओर से ताजियों के साथ मातमी जुलूस निकाला जाता है। ताजियों को करबला की लड़ाई में शहीद हुए लोगों का प्रतीक भी माना जाता है। हजरत इमाम हुसैन का मकबरा इराक में है। शिया समुदाय के लोग मकबरा की तरह का ताजिया बनाकर जुलूस निकालते हैं और मातम मनाते हुए कहते जाते हैं, या हुसैन हम ना हुए। इसका मतलब है कि हज़रत इमाम हुसैन हम सब दुखी है। करबला की लड़ाई में हम नहीं थे, नहीं तो इस्लाम की रक्षा के लिए कुर्बानी देते। इस बार भारत में आशूरा आज है तो Saudi Arab, Oman, Qatar, UAE, Iraq, Bahrain और अन्य अरब देशों में मुहर्रम 30 जुलाई को शुरू होने के कारण ये वहां कल यानी 8 अगस्त को था। News desk report, Asom Aditya.